Hello friends, Madhumita little kitchen में welcome. मैं हूं मधुमिता। आज मैं और एक न्यू रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज मैं शेयर कर रही हूँ चकली यानी मुरुक्कू का रेसिपी। नॉर्मली हम लोग दिवाली ऐसा फिर ये वाला चकली यानी मुरुक्कू बनाते हैं, लेकिन उसके लिए चाहिए होता है बेसन, बहुत सारा इंग्रेडिएंट्स, उसको भूनना पड़ता है, लेकिन बहुत ही सिंपल तरीके से बनाना चाहते हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर देखिए। स्टेप मैंने एक कप rosted chana dal ले रही हूँ और इतना बढ़िया सा क्रिस्पी चकली घर में आसानी से बना सकते हैं। अगर चकली बनाने के टाइम इसका मेजरमेंट परफेक्ट होगा तो चकली को ज़्यादा दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं और ये बहुत ही खाने में टेस्टी होता है, क्रिस्पी भी बनता है। चलो फिर ये बढ़िया सा सिंपल तरीका का चकली बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए मैंने यहाँ पे एक कप यानी हंड्रेड ग्राम जैसा ये rosted chana मिलता है ना, जिसको फुटाने कहते हैं, ऐसा फिर ये जो चना दाल मार्केट में अवेलेबल मिलता है, इसको मैंने एक कप लिया और इसको अच्छी तरह से मिक्सी में पीस लिया। बहुत जल्दी मतलब आसानी से बारीक हो जाएगा, लेकिन मैंने इसको थोड़ा सा छान लेती हूँ। तो अच्छी तरह से इसको छान लेते हैं। बहुत बढ़िया सा ये पीस गया। आप चाहे तो थोड़ा सा भून के भी इसको ले सकते हैं, लेकिन ऐसे नॉर्मली भुना हुआ रहता है तो इसलिए भूनने का ज़रूरत नहीं होता है। अच्छी तरह से मैंने इसको छान लिया। अब मैंने एक कप ये चना दाल के साथ मैं ले रही हूँ तीन कप चावल का आटा। मेजरमेंट अगर परफेक्ट होगा तो ये बहुत ही क्रिस्पी बनता है। तो देखिए मैंने तीन कप चावल का आटा ले लिया। ये जो चावल का आटा उसको भी अच्छी तरह से छान लेते हैं। नॉर्मली हम लोग चकली बनाने के टाइम बेसन वगैरह यूज करते हैं, लेकिन ये जो rosted chana होता है ना, इसमें टेस्ट और भी बढ़ जाता है। आप इसके साथ मिला रही है थोड़ा सा तिल्ली, थोड़ा सा डाल दिया मैंने हल्दी पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे धनिया पाउडर, थोड़ा सा डाल रही हूँ जीरा पाउडर और डालूंगी थोड़ी सी मिर्ची पाउडर और डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक। अच्छी तरह से सूखा मसाले को पहले मिला लेंगे, उसके बाद दूसरा इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। आप चाहे तो अदरक मिर्ची का पेस्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से बना रही हूँ, इसमें टेस्ट बहुत बढ़िया सा आएगा। अब मैंने डाल रही हूँ ऑयल। ऑयल का मेजरमेंट जो है वो भी परफेक्ट होना। तो यहाँ पे देखिए मैंने वन फोर्थ कप जैसा ऑयल डाली हूँ। बहुत बढ़िया सा इसमें क्रिस्पी बनेगा। तो ऑयल अच्छी तरह से मिलाने के बाद इसका क्वांटिटी मतलब ऑयल का मेजरमेंट परफेक्ट हुआ कि नहीं वो भी अच्छी तरह से देखना ज़रूरत है। तो देखिए अच्छी तरह से इस तरीके से मैंने मिला रही हूँ सूखा इस चावल के आटा और बेसन के साथ ऑयल को जितना बढ़िया सा मिलाएंगे उतना ही ये चकली क्रिस्पी बनता है। तो देखिए मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। अब इसको थोड़ा सा बाइंड करके दिखा देती हूँ। ऑयल का जो क्वांटिटी है परफेक्ट है। तो इसी तरीके से मुट्ठी बंद करके एक बार ज़रूर देख लेना। तो देखिए आसानी से ये मतलब अच्छी तरह से बाइंड हो रहा है, ऑयल का क्वांटिटी परफेक्ट है। तो इस तरीके का जो प्रोसेस है ज़रूर एक बार कर लेना। आप इसमें डालेंगे पानी। पानी बिल्कुल ही ऐसे नॉर्मल पानी नहीं डालेंगे। तो देखिए मैंने पानी गर्म होने के लिए रख दिया और पानी को बहुत ही बढ़िया सा मतलब अच्छी तरह से इसको गर्म होना है।
तभी क्रिस्पी चोकली बनेगा। तो देखिए अच्छी तरह से पानी गर्म हो गया। अभी मैंने गर्म पानी डाल के एक डो बना लेती हूँ। ये जो डो बनेगा थोड़ा सा टाइट बनेगा, मतलब ज़्यादा गीला बनेगा तो ये चोकली हार्ड भी हो जाता है, मतलब ये फ्राई करने के लिए टाइम ज़्यादा लगता है, लेकिन थोड़ा सा अच्छी तरह से डो बनाएंगे तो ये चोकली भी क्रिस्पी बनता है और आसानी से ये चोकली बन जाएगा, मतलब टूटेगा भी नहीं। तो थोड़ा थोड़ा गर्म पानी डाल के एक परफेक्ट डो नीड करना है, एक साथ में ज़्यादा पानी बिल्कुल ही नहीं डालना है। नॉर्मली हम लोग बेसन से जो चोकली बनाते हैं उससे बेहतर टेस्ट आएगा। इस तरीक़ा से अगर rosted chana से चोकली बनाएंगे तो ज़्यादा कुछ मेहनत नहीं, कोई भी चीज़ को भूनना नहीं पड़ेगा, लेकिन सच मानी बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी चोकली बनेगा। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैंने एक डो नीड कर लेती हूँ। तो देखिए इस तरीके का मैंने डो बनाया, थोड़ा सा हार्ड बनाई, ये आसानी से चोकली मतलब बना सकती है, फटेगा भी नहीं, ये टूटेगा भी नहीं, मतलब चोकली जो साचा रहता है ना उससे बहुत आसानी से इस तरीक़ा से अगर डो बनाएंगे तो परफेक्ट ये चोकली बनेगा। आप देखिए मैंने जो चोकली बनाने का साचा होता है इस तरीका का ब्लेड वाला, इसके मैंने पहले थोड़ा सा ऑयल ब्रश कर लेती हूँ ताकि आसानी से चोकली निकल जाएगा, मतलब थोड़ा सा भी छिपकेगा नहीं। अब इसमें से थोड़ा सा डो ले लेती हूँ और ये साचा के अंदर डाल देते हैं। ये जो डो है, डो का डो का जो बाइंडिंग है वो परफेक्ट है। तो इस तरीके से मैंने रोल जैसा बना लिया। अब इसको भर के मैंने डाल देती हूँ। मैं दिखाती हूँ बहुत आसानी से चोकली बनेगा, क्रिस्पी भी बनेगा और एक भी चोकली टूटेगा भी नहीं। तो मैंने इस तरीक़ा से एक थाली यूज़ कर रही हूँ और देखिए कितना आसानी से बना सकते हैं। चोकली का डो अगर अच्छे से नहीं बनेगा तो क्या होगा, बीच में चोकली फट जाता है, मतलब ऐसे जितना अच्छी तरह से घुमा रही हूँ थोड़ी सी भी टूट नहीं रहा है, लेकिन डो परफेक्ट नहीं होगा तो मतलब थोड़ा सा गीला हो जाएगा, ऐसा पर बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा तो ये आसानी से निकलेगा नहीं और परफेक्ट चोकली का शेप नहीं आएगा। तो देखिए बहुत आसानी से निकल रही है। इस तरीके से मैंने इस वाला शेप बनाया और थोड़ा सा बड़ा साइज का भी बना के दिखाती हूँ।
अगर बहुत ज़्यादा गीला डो बनेगा तो ये चोकली आसानी से निकलेगा नहीं, मतलब बीच में ही टूट जाएगा।
आप आपका मनपसंद जैसा साइज बनाना चाहते हैं उसी हिसाब से बना सकते हैं। तो देखिए कितना आसानी से मतलब एक भी चोकली नहीं टूट रहे।
तो इस तरीका से मैंने चोकली बना रही हूँ। तो एक साथ में देखिए
इतना सारा चोकली मैंने बना लिया। अब इसको फ्राई करेंगे। इसको हाथ से भी आसानी से उठा सकते, ऐसा फिर कोई स्पेचुला की हेल्प से भी उठा सकते। देखिए हाथ से मैंने कितना आसानी से उठा रही हूँ, मतलब थोड़ी सी भी टूट नहीं रहा है। इसी तरीके से उठा के भी ऑयल में डाल सकते हैं, ऐसा फिर ऐसे स्पेचुला की हेल्प से भी उठा के ऑयल में डाल सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने देखिए ऑयल में डाल रही हूँ। ऑयल का टेम्परेचर जो है मीडियम हॉट गर्म है, बहुत ज़्यादा हाई भी नहीं है और बहुत ही कम हीट में इसको फ्राई नहीं करना है। कम हीट में फ्राई करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा कड़क हो जाता है और हाई हीट में फ्राई करेंगे तो क्रिस्पी नहीं बनता। तो ये बात का ज़रूर ध्यान रखना, हम लोग जब चोकली फ्राई करेंगे इसी तरीके से मीडियम हॉट ऑयल में फ्राई करेंगे तो चोकली का कलर भी बढ़िया सा आएगा और बिल्कुल कड़क नहीं होगा।
चोकली फ्राई करने के टाइम कभी भी चोकली को हाई हीट में भी फ्राई नहीं करना है। हाई हीट में फ्राई करेंगे तो चोकली बहुत जल्दी जल जाता है, अंदर तक क्रिस्पी नहीं बनता।
कम हीट में अगर चोकली को धीरे धीरे फ्राई करेंगे तो टाइम भी ज़्यादा लगेगा और ये चोकली बहुत ज़्यादा कड़क हो जाता है। लेकिन मीडियम हॉट ऑयल में चोकली फ्राई करेंगे तो चोकली का कलर परफेक्ट आएगा और बहुत ही परफेक्ट ही क्रिस्पी रहेगा। तो देखिए कितना बढ़िया सा परफेक्ट ही क्रिस्पी चोकली बन गया। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, एक साथ में अगर चोकली पूरा बना के फ्राई करेंगे तो बहुत आसानी से ही फ्राई भी कर सकते हैं और टाइम भी ज़्यादा नहीं लगेगा। बहुत ही क्रिस्पी परफेक्ट टेस्टी वाला ये चोकली कम इंग्रेडिएंट्स में बहुत आसानी से बना सकते हैं। अभी दिवाली आ रही, दिवाली में हम लोग चोकली वगैरह बनाते हैं तो इस तरीके से रेसिपी ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए, आई होप पसंद आएगा। एक भी चोकली टूटेगा भी नहीं, बनाना भी आसान है और खाने में भी टेस्टी, स्टोर करके भी रख सकते हैं। चलिए आप तोड़ के भी दिखाती हूँ कितना क्रिस्पी है, देख के तो अंदाज़ा लग रहा है कितना परफेक्ट ये चोकली बन गई है। तो देखिए मैंने तोड़ के दिखाती हूँ कितना आसानी से तोड़ रहे हैं। बहुत ही क्रिस्पी परफेक्ट ये चोकली तभी बनेगा जब इसका मेजरमेंट परफेक्ट होगा और ऑयल का क्वांटिटी परफेक्ट होगा। परफेक्ट क्वांटिटी का ऑयल डालेंगे तो चोकली परफेक्ट क्रिस्पी बनेगा ही बनेगा। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए, और बेल बटन को प्रेस करना ना भूले ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे, बाय बाय।